तो हम लोग देखने वाले हैं आज De-moivre's theorem. De-moivre's theorem के बारे में मैंने पिछले लेक्चर में थोड़ा बहुत discuss किया था, इस लेक्चर में थोड़ा सा मैं बताता हूँ क्या होता है। अगर यहाँ पे लिखा होता है cos theta plus i sin theta, अगर ये लिखा होता है यहाँ पे और इसके पावर क्या होता है n। अब यहाँ n क्या है अभी मैं बताता हूँ। ये एक एक्सपेंशन के बाद क्या होता है, cos n theta plus i sin n theta, ठीक है। तो ये इसका एक्सपेंशन होता है, मतलब कि ये खुलता है ऐसे, ठीक है। और इसमें n क्या होता है, n यहाँ पे पॉजिटिव या फिर निगेटिव इंटीजर हो सकता है, या फिर पॉजिटिव या निगेटिव फ्रैक्शन नंबर हो सकता है, फ्रैक्शनल नंबर, ठीक है। तो यहाँ पे ये है क्या De-moivre's theorem. इसमें आपको ये समझना है कि cos theta plus i sin theta to the power n अगर है तो यहाँ पे cos n theta plus i sin theta में ये ओपन होता है। और यहाँ पे n क्या होता है, कोई भी पॉजिटिव या निगेटिव इंटीजर हो सकता है, या फिर कोई पॉजिटिव या निगेटिव फ्रैक्शन भी हो सकता है। तो इसकी डेरिवेशन अब देखते हैं हम लोग। अगर इसकी डेरिवेशन के बारे में हम लोग बात करें तो इसमें तीन केसेस होंगे। पहले केस में क्या discuss किया जाएगा, पॉजिटिव इंटीजर्स के लिए। तो यहाँ पे अगर लिखें हम लोग क्या, केस वन, तो क्या होगा, for positive, for n to be positive. तो करते हैं पॉजिटिव के लिए। पॉजिटिव के लिए क्या करना है हम लोग को, यहाँ पे अगर हम लोग मानते हैं क्या, cos theta plus i sin theta to the power two, सबसे पहले हम लोग क्या ले लेंगे, n is equals to two, क्योंकि टू एक पॉजिटिव इंटीजर है, ठीक है। फिर हम लोग क्या करेंगे, इसको ओपन करने की कोशिश करेंगे। इसको ओपन करेंगे तो सिंपल फॉर्मूले से क्या होगा, cos square theta plus i sine square theta plus two i sine theta into cos theta. अब यहाँ पे हम लोग इसको और सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या आएगा, cos square theta minus sine square theta, i square जो यहाँ पे आई स्क्वायर होगा वो क्या बदल जाएगा माइनस में, plus two sine theta into cos theta, ये आई बाहर लिखा है। अगर आप ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूले याद करेंगे तो two cos theta into sine theta क्या होता है, two sine theta, sorry sine two theta, sine two theta होता है। और यहाँ पे अगर हम लोग बात करें इसकी cos square theta minus sine square theta की, तो वो होता है cos two theta. Cos two theta का दो और फॉर्मूले होते हैं, क्या होते हैं, two sine square theta by two is equals to cos two theta, ये इसी फॉर्मूले से डिराइव होते हैं, ठीक है। तो ये कॉस टू थीटा का मेन फॉर्मूला है, तो इसको चेंज कर देते हैं, क्या हो जाएगा, cos two theta plus i रह जाएगा और यहाँ क्या हो जाएगा साइन टू थीटा। तो अगर इन दोनों को देखें तो हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पे, ये ऊपर टू था अभी पावर में और फिर कहाँ गया एंगल में, एंगल में मल्टीप्लाई हो गया। यही अगर हम लोग n is equals to three के लिए देखें देखिए पहला हम लोग क्या ट्राई किए इवन, और दूसरा क्या ट्राई करें ऑड। तो ऑड इवन दोनों के लिए पॉजिटिव, अगर पॉजिटिव इंटीजर की बात की गई है सिर्फ तो वो पूरा ऑड इवन सबको कवर करेगा। तो ऑड के लिए, इवन के लिए हम लोग देख लिया, अब ऑड के लिए एक बार देख लेते हैं। अगर यहाँ लिखा होगा क्या, cos theta plus i sine theta to the power three, तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, cos theta plus i sine theta का square into cos theta plus i sine theta, क्योंकि हम लोग इसको स्क्वायर में और इसके पावर वन में तोड़ सकते हैं क्यूब को, टू और फिर वन थ्री हो जाएगा। अब ये हो गया। अब इसका एक्सपेंशन तो हम लोग जानते हैं क्या होता है, तो वो लिख देते हैं, क्या होगा, कॉस टू थीटा। अब इसका अंदर मल्टीप्लाई करते हैं, मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा, cos two theta into cos theta, cos two theta into cos theta plus cos two theta into sine theta plus i cos theta into sine theta. इसको इससे मल्टी, यहाँ टू थीटा होगा, मल्टीप्लाई किया गया, फिर इसका इससे, तो यहाँ आई स्क्वायर हो जाएगा, दो आई आ जाएंगे, यहाँ पे भी आई है और यहाँ पे भी आई है, तो ये स्क्वायर हो क्या हो जाएगा, negative of i, sorry square हो के आई क्या हो जाएगा, निगेटिव बन जाएगा। और यहाँ क्या बचेगा, sine two theta into sine theta. अब यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, जो इमेजिनरी टर्म होंगे उनको साथ में लेंगे और जो रियल टर्म होंगे उनको साथ में लिखेंगे। तो साथ में लिखेंगे तो क्या होगा, ये देखिए रियल टर्म है और ये क्या है, इमेजिनरी टर्म है, यहाँ आई होगा ना, ठीक है। तो अब इसको एक तरफ लिखते हैं, तो ये क्या आ जाएगा, cos two theta into cos theta minus sine two theta into sine theta plus i common ले लेंगे, अंदर क्या बचेगा, cos two theta into sine theta, cos two theta into sine theta, और यहाँ से क्या आया, सॉरी यहाँ से cos theta into sine two theta. अब इन दोनों अगर फॉर्मूले को हम लोग देखें तो ये किसका एक्सपेंशन है, कॉस थ्री थीटा। जब इसको cos two theta plus theta में किया जाता है तब ये टूट के होगा, ठीक है। बीच में प्लस होता है तो कॉस वाले नेगेटिव होता है और साइन वाले में प्लस होता है, तो बीच में प्लस होता है साइन वाला कैसे टूटेगा, sine two theta plus theta, ठीक है। तो इसको इसकी जगह क्या लिख सकते हैं हम लोग, यहाँ पे अगर इसको लिखें हम लोग तो लिख सकते हैं cos two theta plus theta I sine two theta plus theta, ठीक है। तो ये पूरा क्या हो जाएगा, cos three theta plus i sine three theta, ठीक है। तो अब यहाँ हम लोग क्या देख रहे हैं, जब पावर थ्री रख रहे हैं तो एंगल में मल्टीप्लाई हो जा रहा है थ्री का, ठीक है। और दोनों हम लोग अभी तक क्या लिए हैं, पॉजिटिव लिए हैं। तो हम लोग ये चेक कर लिए कि पॉजिटिव इंटीजर के लिए ऑड हो या इवन हो, दोनों के लिए क्या है, De-moivre's theorem ट्रू है। तो अब देख लेते हैं हम लोग इसके लिए केस थ्री, आप इसको नोट कर लीजिए एक बार, n is equals to two और n is equals to three पे। अब यहाँ पे हम लोग केस टू देखने वाले हैं, तो टू की तरफ बढ़ते हैं। केस टू क्या बोल रहा है, केस टू में हम लोग discuss करेंगे निगेटिव इंटीजर के बारे में, ठीक है। तो यहाँ कोई भी एक निगेटिव इंटीजर मान लेते हैं, मान लेते हैं वो m है, माइनस एम, ये n क्या है, निगेटिव इंटीजर है जिसकी वैल्यू माइनस एम है। अब यहाँ पे m क्या है, एक पॉजिटिव इंटीजर है। यहाँ पे ऐसे क्यों माना गया है, क्योंकि अभी हम लोग सॉल्व करेंगे तो पता चलेगा। यहाँ पे n क्या है, निगेटिव इंटीजर, क्योंकि पॉजिटिव इंटीजर में अगर निगेटिव का मल्टीप्लाई होता है तो क्या देता है, निगेटिव इंटीजर। तो ये निगेटिव इंटीजर ऐसे मान लिया हम लोग। अब यहाँ पे हम लोग क्या लिखते हैं, अब देखिए यहाँ पे हम लोग ऑड इवन दोनों के लिए चेक नहीं करेंगे, क्योंकि हम लोग ऑड इवन के लिए पहले चेक कर चुके हैं। तो इसमें सिर्फ हम लोग चेक करेंगे एक निगेटिव इंटीजर के लिए, और वो ट्रू होगा ऑड इवन दोनों के लिए। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, cos theta plus i sine theta to the power n, क्योंकि यहाँ पे एन माना गया है और एन की वैल्यू क्या है, माइनस एम। तो क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, cos theta plus i sine theta is minus m, ठीक है। तो अब इस माइनस एम को जब यहाँ लिखेंगे तो क्या आएगा, one by cos theta plus i sine theta to the power m. अच्छा, हम लोग इसके पहले वाले केस में, केस वन जो था वो किसके लिए था, पॉजिटिव इंटीजर के लिए था। तो पॉजिटिव इंटीजर क्या ट्रू था, अगर यहाँ पॉजिटिव इंटीजर आता है, क्योंकि हम लोग m को पॉजिटिव इंटीजर माने और यहाँ पॉजिटिव इंटीजर आया तो इसको क्या कर सकते हैं, ओपन कर सकते हैं। ओपन करेंगे तो क्या आएगा, cos n theta plus i sine n theta. अब यहाँ पे ये आ गया है। अब complex नंबर में कभी भी ऐसे क्वेश्चन है, देखिए complex नंबर क्योंकि आई को मल्टीप्लाई है, तो अगर complex नंबर में कैसे भी क्वेश्चन आए जिसमें नीचे दिया हुआ ऐसा टर्म, तो हम लोग क्या करते हैं, कॉन्जुगेट से ऊपर नीचे इसके मल्टीप्लाई कर देते हैं सॉल्व करने के लिए, क्योंकि अभी ऐसे रिजल्ट तो नहीं दिखाएंगे ना कि ये ऐसे था फिर ऐसे हो गया। तो हम लोग इसको पूरा ऊपर साफ, जैसे De-moivre's theorem में क्या बोला था, cos theta plus i sine theta is equals to cos n theta plus i sine n theta, तो उस तरह हम लोग proof करके दिखाएंगे। तो यहाँ क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर लेंगे किसका, कॉन्जुगेट्स का इसके।
ये हो गया। अब इसको सॉल्व करते हैं। ऊपर क्या आ जाएगा, cos n theta minus sine i, i sine n theta, ठीक है। अब यहाँ नीचे क्या है, अब यहाँ ध्यान से देखिए, a plus b a minus b, क्या हो जाएगा ये, a square minus b square. जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे, यहाँ आई जब स्क्वायर होगा तो क्या दे देगा ये, निगेटिव बना देगा आई, और यहाँ पहले से निगेटिव है तो पॉजिटिव हो जाएगा। तो क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, cos n theta plus sine n theta divide by cos square, cos square n theta plus sine square n theta. अब ये क्या होता है, हमको पता है इसकी वैल्यू क्या होती है वन, तो इसको लिखना या ना लिखना कोई मतलब है नहीं। तो यहाँ क्या दिख गया हम लोग को, यहाँ पे सॉरी ये माइनस है बीच में, तो यहाँ से हम लोग क्या दिखा, ये जब ऐसे होगा तो ऐसे कन्वर्ट हो जाएगा, पर ये तो De-moivre's theorem है नहीं। De-moivre's theorem क्या बोलता है, अगर यहाँ बीच में पॉजिटिव, यहाँ बीच में पॉजिटिव होगा, और ये अगर एन है कोई निगेटिव नंबर है, यहाँ पे देखिए एम था, यहाँ पे एम था, यहाँ भी एम होगा ना, यहाँ भी एम होगा, एम होगा, m m m m m m, ठीक है, यहाँ भी एम होगा, यहाँ भी एम होगा। तो निगेटिव यहाँ, अ, अ, ये तो ऐसे था, पर हम लोग यहाँ से प्रूफ स्टार्ट किए थे ना, तो यहाँ बोला क्या कहता है, अगर ऊपर कोई पावर, पावर है तो सेम टू सेम अंदर मल्टीप्लाई होना चाहिए, पर यहाँ क्या दिख रहा है, पॉजिटिव है मल्टीप्लाई, पर यहाँ क्या है निगेटिव एम है। तो हम यहाँ पे एक और स्टेप क्या कर सकते हैं, कॉस के अंदर अगर निगेटिव लिया जाता है तो कॉस में कोई फर्क नहीं पड़ता है, पर अगर साइन के अंदर निगेटिव लिया जाता है तो साइन क्या हो जाता है, निगेटिव हो जाता है। तो साइन के अंदर अगर निगेटिव लेंगे तो निगेटिव हो जाएगा साइन, पहले से निगेटिव है तो अब की बार क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। तो साइन माइनस एम थीटा, और माइनस एम को जब रिप्लेस कर देंगे एन से तो क्या दे देगा ये, तो ये किसके लिए प्रूफ हो गया, जब एन एक निगेटिव इंटीजर है, एन इज निगेटिव इंटीजर, ठीक है। तो इसको नोट कर लीजिए। तो अब हम लोग discuss करने वाले हैं केस थ्री। केस थ्री में क्या बोला है, थ्री केस थ्री में बोला है कि किसी भी पॉजिटिव या निगेटिव फ्रैक्शन के लिए ट्रू होगा। तो ये केस वाला थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, तो इसको ध्यान से समझिएगा। यहाँ पे क्या बोला है, कोई, कोई क्या है, पी बाई क्यू एक फ्रैक्शन नंबर है, फ्रैक्शनल नंबर, ठीक है। अब फ्रैक्शनल नंबर को हम लोग क्या करेंगे, इसकी पावर में रखेंगे। तो यहाँ पे पहले हम लोग एक चीज़ लेट कर लेंगे कि if theta by Q is n एंगल। अब देखिए यहाँ पे जो पी क्यू होता था या फिर कोई इंटीजर वैल्यू पहले रखते थे वो क्या होती थी, कांस्टेंट वैल्यू होती थी। तो अगर थीटा से किसी कांस्टेंट वैल्यू का डिवाइड किया जाए तो तब भी तो थीटा ही वैल्यू देगा ना, कोई मतलब कोई और एंगल देगा। अब तो मान लेते हैं इफ ये एक एंगल हुए, पहले से कोई एंगल है, ठीक है, तो इसके लिए अगर ये कोई एंगल है तो इसके लिए De-moivre's theorem ट्रू होना चाहिए। मान लेते हैं कुछ डिवाइड करने के बाद इसकी वैल्यू कुछ थर्टी डिग्री फिफ्टीन डिग्री ऐसे कुछ करके आएगी, क्योंकि क्यू इक्वल्स टू जीरो तो होने वाला नहीं है, डिवाइड में कभी नीचे जीरो होता नहीं। तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, cos theta by Q plus sine theta by Q, यहाँ आई है, to the power one by Q हम लोग सॉल्व कर रहे हैं, सॉरी यहाँ पे हम लोग क्या सॉल्व कर रहे हैं, टू दी पावर क्यू। अब अगर यहाँ टू दी पावर क्यू है तो हम लोग De-moivre's theorem लगा सकते हैं, क्योंकि पॉजिटिव और निगेटिव इंटीजर यहाँ रखा हुआ है, जीरो है नहीं, तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, अंदर आ जाना चाहिए, तो Q by theta by Q पहले से लिखा हुआ है, plus I sine Q by Q theta, ये हो गया। अब यहाँ साफ साफ दिख रहा है ये क्यू क्यू कैंसिल हो रहा है, तो यहाँ साफ क्या लिख सकते हैं, प्लस आई साइन थीटा, और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, cos theta by Q plus I sine theta by Q to the power Q. अगर हम लोग दोनों साइड क्यू का रूट ले लें, क्यू का रूट मतलब वन बाई क्यू ले लें, दोनों साइड लिए तो कोई दिक्कत होना नहीं चाहिए क्वेश्चन में। तो ये वाला टर्म क्या होगा, ये वाला टर्म क्यू बाई क्यू क्या हो जाएगा, कट जाएगा और क्या हो जाएगा वन। तो यहाँ से हम लोग क्या पता चल रहा है कि अगर cos theta plus I sine theta के पावर अगर वन बाई क्यू है तो De-moivre's theorem के यहाँ लिख देते हैं क्या, by case first and second, positive negative integer दोनों हो सकता है, इसलिए फर्स्ट सेकंड दोनों केस की हेल्प से किया गया है। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, अगर वन बाई क्यू है पावर में तो क्या हो जाएगा, नीचे आ जाएगा, theta by one by Q हो जाएगा। तो ये चीज़ का हम लोग यूज़ करेंगे अभी, ठीक है। हम लोग साइड में लिख देते हैं वैल्यू जो आई थी। अब यहाँ पे ये वाला इक्वेशन शुरू करते हैं केस। आप एग्जाम में जब आएगा डेरिवेशन तो आप पूरा ये लिखेंगे, पहले इस तरह दिखाएंगे कि Q for a angle Q by two theta by Q angle पे होगा। अब यहाँ पे हम लोग जल्दी से करें तो यहाँ क्या लिख सकते हैं, cos theta plus I sine theta is equals to P by Q, यही ना सॉल्व करना था पावर में। तो इसको हम लोग और क्या लिख सकते हैं, cos theta plus I sine theta to the power one by Q, और बाहर पावर चला जाएगा पी का, पावर मल्टीप्लाई होते हैं ऐसे खुल सकते हैं। अभी ये जब खुलेगा ब्रैकेट वाला तो मल्टीप्लाई हो जाएगा तो पी बाई क्यू वापस हो जाएगा। अब इसकी वैल्यू देखिए यहाँ से, इसको अगर इक्वेशन मान लें थ्री, तो ये लिख सकते हैं क्या, फ्रॉम थ्री हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको चेंज कर सकते हैं, cos theta by Q plus I sine theta by Q to the power P.
ठीक है। और फिर by case 1 and 2 positive negative दोनों इंटीजर के लिए p की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, पॉजिटिव और नेगेटिव इंटीजर, तो उसके लिए क्या लिख सकते हैं हम लोग, cos p theta by q plus i sine sine p theta by q। ये दिखा यहाँ पे, यहाँ से यहाँ बाहर p बाई क्यू था, अंदर p बाई क्यू मल्टीप्लाई हो गया। तो ये तीसरा केस है इसमें, तीसरा केस आप नोट करिए, De-moivre's theorem proof हो गया। अब इसका स्टेटमेंट लिख लेते हैं, फॉर या फिर from case 1 2 and 3 we can say that, तो पहले केस, दूसरे केस और तीसरे केस के साथ में क्या बोल सकते हैं कि ये n की पॉजिटिव नेगेटिव इंटीजर या फिर पॉजिटिव नेगेटिव फ्रैक्शन वैल्यू के लिए ट्रू है। तो De-moivre's theorem क्या था, cos theta plus i sin theta to the power n is equals to cos n theta plus i sin theta। तो ये क्या था, De-moivre's theorem। अब मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में और discuss करेंगे इसके आगे का टॉपिक। इसका एक एप्लीकेशन भी है वो भी discuss करेंगे, जिसमें हम लोग बात करेंगे क्या साइन एन, जिसमें हम लोग बात करेंगे साइन एन थीटा के एक्सपेंशन के बारे में एंड कॉस एन थीटा के एक्सपेंशन के बारे में, और हम लोग बात करेंगे टेन का भी कैसे एक्सपेंशन करते हैं, क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, तो एग्जाम्पल लेके। तो इसको इरेज करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, वहाँ पे हम लोग discuss करेंगे इस टॉपिक को। तो इस vedio को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को subscribe कर दीजिएगा अगर आपको लगता है कि आपके यूजफुल का है। अगर आपको कोई फ्रेंड बीएससी कर रहा है या फिर बीसीए कर रहा है तो आप मेरा चैनल से सजेस्ट कर सकते हैं। मेरे चैनल में मेरे कुछ आर्ट vedio भी हैं जो मैं रेगुलर स्केचिंग करता हूँ, डेली स्केचिंग थोड़ा बहुत, उसकी vedio है, आप जाके उसे चेक कर सकते हैं। So thanks for watching.